ताज इंग्लिश अखड़ में यह मेरी डिग्रीज है अब आप चलते हैं हम पिछली वीडियो पे हमने कहा था पिछली वीडियो पे मैंने वादा किया था कि स्परकन इंग्लिश में रोज रोज इस इस की जमा होगी और हाउज यह घर हाउज इस इस लगेगा तो वो पिछली वीडियो है आप फिर से चक्कर के देख लीजिये उसे ताजूलिश अकाड़मी ताजूर्दू अकाड़मी में आपको मिल जाएं उसके बाद ही यह लगे काउसा लगेगा जिसका मैंने कहा था वादा किया था दी और दा कुछ लोग कहते ही अलकालम बिल अरबी अरबी में अली फिलाम अल लगाते हीं तो दा होगा किताब कोई किताब कोई भी ए बुक कोई भी I want a book I want a pen मुझे बस यह खलम चाहिए कोई भी लिखने माला I want a book I want a book I want a book अगर मैं कहूँ के I want T.H.E. लगा दिया मैंने book से पहले तो खास किताब होगी जिसको मैंने दिया था या मैंने खरीदे थी या कुछ खास इशारा करता है It's called definitive I'm looking for a pen मैं ढून रहा हूँ I'm looking for मैं ढून रहा हूँ a pen एक पेन को आप कोई खास pen चाहिए मुझे मेरा है या कुछ खास उसकी तरह इशारा है तो आप कहेंगे T.H.E. लगाएगी T.H.E. स्पेल क्यों कर रहा है आप खुद क्यों ने कहते है यो दी पेन बोल दो आप I'm looking for दी पेन I'm looking for दा पेन दी पेन क्यों सवला सही है ये गलत है और एक सही है क्यों सवला सही है आप पहले कहिए कि looking for T.H.E. को आप दी कहते हैं या दा कहते हैं बोलिया आप कहते हैं दी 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 इसका जवाब भी है मैं आपको बताऊंगा कि क्यों I'm looking for दा पेन I'm looking for दा पेन मैं वह किताब कहा है वह इस दा बुक दा बुक वह किताब ये जबान जो मैं आपको बता रहा हूँ वो है नेट्व स्पीकर्स वहां के अहले जबान अंग्रेजी दो है या तो ब्रिटिश या नि तो अंग्रिक है अमेरिका है और ब्रिटिश दोनों की ही जबान की स्वी नहीं औस्वेलियन इंग्लिश भी इसमें दाखिल नहीं होती अब चलिए आगे बढ़ते हैं हम दी और दा की तरफ दाबुक कहेंगे हम सही है दी नहीं कहेंगे क्योंके अब मैं वावल्स की तरफ चलूँगा हरूफ हरूफ प तहजी उसे हम कहेंगे हरूफ प तहजी उसमें हम कहेंगे आलफा बैस ए, बी, अ, इट i, डी सब को आप मुझमा कर देंगे तो हम कहेंगे अल्फबेट्स अब कितने अल्फबेट्स हैं मैंने कही दिया है बहुत पहले कितने हैं 25, 26, 27 एक सेलेट कीजे इसका एक जवाब 25, 26, 27 क्या रहा आपका A, B, C, D, Z अब गिनना शुरू कर दीजेए अब दी और दा जुड़ा हुआ है लेटर्स के साथ अब देखिए 26 is the correct answer A, B, C, D, Z तक 26 26 में 5 अलग कर दीजेए इंग्लिश के आते हैं A, E, I, O, U A, E, I, O, U यह पांच ऐसे खुरूफ हैं जिनको हम वावल्स A is a वावल B, A, E is a वावल I is a वावल O, O, O नहीं O, U अब यह वावल्स को लेके हम क्या करना चाहिए डर्क्र साब अब हमीं वो सबक क्यों पढ़ा रहे हैं क्यों के आपको दी बुक या दा बुक कहने के लिए वावल्स चाहिए कैसे बुक की स्पिल कीजी आप B, O, O टेरे टेरे पहला वाला क्या था B, O, No पहला वाला B आप यह वावल्स में है B नहीं है अब लीजिए खलम बोलिए खलम फैन स्पिल कीजी फी, E, स्टाप कीजी पहला वाला क्या है फी तो बुक के लिए B फैन के लिए फी आपने कहे दिया बहुत अच्छे अब उसके पहले टी एच ए लगा दीजिए बुक से पहले फैन से पहले बी जो है वावल्स नहीं है पैन का फी वावल्स नहीं है तो हम कहेंगे टी एच ए को दा दी नहीं दा दा बुक क्योंकि ये वावल्स नहीं है 26 में 5 वावल्स निकलते हैं तो 21 जो होते हैं उनको हम कहते हैं consonants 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 जो भी होते हैं 21 बी, सी, डी, ये नहीं होता F G H I N तो ये जो होते हैं Consonants अगर T H E के बाद Consonant लगता है लगता है B C D तवाम उनके आवास दा पे जाएगी अगर दा के अब T H E के बाद अगर A E I O U आ जाते हैं तो D भी जाएगा अब चलिए किताब Book B Consonant है उसके पहले T H E है तो आप क्या कहेंगे DA BOOK Not D BOOK DA BOOK फैन के लिए कहेंगे DA PEN D पैने होगा एग एग Starting with E आ जाएगा सबसे पहले ये वावल आ गया वावल आ गया E के साथ आ गया तो T H E के आवास दा नहीं D हो जाएगा D E G फिर नाव Umbrella U से शुरू होता है E I O U उसके लिए D Umbrella Ice Cream Ice से शुरू होता है D Ice Cream Orange O से शुरू होता है E I O U में D Orange Apple D Apple अब मेरे साथ कहीं दीजिए Program Program क्या कहेंगे आप P वावल नहीं है Program का P तो उसके बूलिए D उसका जबर लगेगा उसके पर T H E के उपर जबर D Program ये वो Program है जो मैं भून रहा था जो मैं धून रहा है आदमी One on one मुझे अकेले में सिंगल आनलाइन दुनिया की किसी भी कौने में आप मुझसे लेसंस लेना चाहते हैं तो इस नंबर पर मुझे Contact करें और तेजी के साथ मैं आपको लेते हुए चले जाओंगा वो आपका हमारा मौमिला होगा मैं आपको इंट्रिव करूँगा आनलाइन आपका लेवल देख लूँगा कि रीडिंग कितनी है राइटिंग क्या है आपके फालेटिक्स क्या है आपके समझने का कितने रेसिप्टिल्टी लेवल है उट्याबलरी लेवल कितनी है येरिंग रिसनी का क्या है इतना तमाम आपके लेसेंस के मैं टेस्ट करूँगा फिर उसके बाद आपके लेस्पेशल प्रोग्राम बना क्या तेज़ के साथ आप जो चाहते है सिर्फ बात करना चाहते है या बडी ग्रामर सही करना चाहते है आप प्रोजेक्ट बना रहे हैं उसके लिए तसही करना चाहते है everything is available I am available for you hopefully inshallah ul aziz please share my videos to all your friends please share with all your friends and subscribe, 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 subscribe Taj English Academy Taj Urdu Academy बाइ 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 बाइ